Hello everyone, welcome to Aggarwal classes. This is Renu Agarwal here. Today's topic is phrasal verbs. Phrasal verbs क्या होते हैं? If you don't know about the phrasal verb, तो आपको मैं बताऊं कि ये जो वर्ब्स होती हैं उसमें अगर वर्ब प्लस कोई प्रेपोजिशन या फिर एडवर्ब या फिर ये दोनों ही मिलकर एक डिफरेंट मीनिंग देती है तो उसे हम Phrasal verbs कहते हैं। ठीक है, उनका मीनिंग बिल्कुल अलग हो जाएगा, वर्ब से उसका कोई लेना देना नहीं होगा। आज हम करने वाले हैं Make से रिलेटेड। तो Make का अगर हम लिटरेरी मीनिंग यानी शाब्दिक अर्थ देखें तो Make मीन क्या होता है? बनाना, यानी कोई चीज़ों को प्रिपेयर करना, या हम कह सकते हैं टू क्रिएट और टू प्रिपेयर, है ना। लेकिन अगर हम इसके साथ कोई भी प्रेपोजिशन या फिर कोई एडवर्ब या फिर दोनों ही जोड़ दें, उसके बाद वो एक Phrasal verb बन जाएगी, तो उसका मीनिंग बिल्कुल डिफरेंट रहेगा, उसका Make से फिर कोई लेना देना नहीं होता है। तो पहला हमारा है Make up for. हमने दोनों यहाँ पे इकट्ठे लिखे हैं, हमने यहाँ पे मेकअप भी लिखा है और मेकअप फॉर भी लिखा है, ताकि हमें इन दोनों का डिफरेंस पता चल जाए। ठीक है, तो मेकअप फॉर का मतलब क्या होता है, इसको हमें याद भी करना है थोड़ा ट्रिक से। तो मेक अप फॉर, देखो किसी भी चीज़ की भरपाई करना, टू कंपनसेट, भरपाई करना, कंपनसेट का मतलब होता है भरपाई करना। कोई चीज़ का लॉस हो गया, आपने मान लीजिए समय को ख़राब कर दिया बीमारी की वजह से या किसी भी वजह से अपना टाइम ख़राब कर दिया और अब उसकी भरपाई करनी है आपको, तो आप उसके लिए क्या वर्ड यूज़ करेंगे? Make up for. For से, फॉर का मतलब क्या होता है? के लिए। तो वैसे आप रिलेट करके याद कर सकते हैं कि किसके लिए भरपाई करनी है हमें, जो चीज़ हमने लॉस की है पहले। ठीक है, तो टू do something, कुछ करना, that correct bad situation, जो किसी बैड सिचुएशन को करेक्ट कर दे, यानी मीनिंग तो पॉजिटिव हो गया ना कि भी उसकी भरपाई करनी है। एक एग्जांपल से समझते हैं। I am trying to make up for my lost time. किस चीज़ के लिए मेकअप कर रहे हैं? के लिए, किस चीज़ के लिए? लॉस्ट टाइम के लिए। के लिए मैंने यहाँ पर आपको याद करने के लिए यहाँ पर जोड़ दिया है कि भाई हम किसकी भरपाई कर रहे हैं। किसी भी देखिए सेंटेंस, कोई भी चीज़ को याद करने के लिए, वो क्या है एक ऐसी चीज़ है जिसको याद करने के लिए हमें कोई एक सेंटेंस माइंड में रखना चाहिए जिससे हमें याद रहता है। अगर मैंने ये एग्जांपल याद कर लिया कि भाई ठीक है, I am trying to make up for my lost time, तो मुझे याद हो जाएगा कि मुझे लॉस्ट टाइम की भरपाई करनी है। अदरवाइज़ बहुत सारे मीनिंग होते हैं एक एक Phrasal verb के, बट हम यहाँ पे वो उसी तरह के मीनिंग को कर रहे हैं जो कि exam point of view important meaning है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है मेकअप। अब यहाँ पे फोर है, यहाँ पे मेकअप है ओनली। ठीक है, आ, उसका मतलब क्या होता है? देखो एक मेकअप का मतलब होता है आ, जो हमारा मेकअप का सामान, मतलब जो मेकअप करते हैं। अगर हम उसको थोड़ा सा रिलेट करें, मेकअप किस लिए किया गया? कि कुछ छुपाने के लिए, ठीक है, मतलब हमें सुंदर दिखने के लिए। अब यहाँ पे क्या किया कि कुछ आ, उससे रिलेट करना है आपको लर्न करने के लिए कि इन्वेंट अ फॉल्स स्टोरी, एक ऐसी कोई झूठी स्टोरी बना देना, बहाना बनाने के लिए झूठी स्टोरी बना देना, एक मीनिंग तो इसका ये होता है। तो अब देखो क्या हुआ, छुपाने के लिए किया ना कि भी आप असल में जो रियलिटी थी वो ना बताई, बहाने बना रहे हो कि आप ऑफिस में आ, कल आपने छुट्टी की एंड फिर आपने एक स्टोरी इन्वाइट कर ली, ठीक है। या दूसरा जो मीनिंग है इसका, एक मीनिंग ये है, सेकंड जो इसका मीनिंग निकलता है वो ये है टू एंड अ क्वेल, किसी झगड़े को ख़त्म करना, किसी डिसएग्रीमेंट था पहले किसी बात पर, उस डिसएग्रीमेंट को किसी के साथ जो भी आपका असहमति थी उसे ख़त्म करके उससे वापस से फ्रेंड बनना है, ठीक है। तो एक मीनिंग इसका ये हो गया। नेक्स्ट हमारी Phrasal verb है Make आफ्टर और मेक ओवर। तो मेक ओवर का क्या मतलब होता है, एक ओवर से याद कीजिएगा, ओवर का मतलब ऊपर है ना, लेकिन वैसे आप लोग जैसा कि मैंने कहा इससे लिटरली मीनिंग कोई भी नहीं निकलता है। ऊपर यानी कि चेंज करना, या ध्यान रखिएगा बिल्कुल चेंज कर देना, कम्प्लीटली चेंज कर देना, जैसे किसी बंगले वगैरह को रेनोवेट करवाते हैं, चेंज कर देते हैं पूरी तरह से। इसी तरह से एक और मीनिंग इसका निकलता है कि ट्रांसफ़र करना अपनी प्रॉपर्टी को, लीगली ट्रांसफ़र करना, या हम कह सकते हैं टू ट्रांसफ़र पोजीशन, पोजीशन मतलब जो भी प्रॉपर्टी आपके पास है ऑफ समथिंग, ये सब लीगली, ठीक है। तो ट्रांसफ़र करना है। अब आपको दोनों मीनिंग याद रखने हैं, कैसे याद रखोगे, दोनों डिफरेंट मीनिंग है। ये तो पब्लिक, ये तो जो है वो प्रॉपर्टी के बारे में है कि आपको प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करनी है, बट है तो ये भी ट्रांसफॉर्मेशन। यहाँ पे रेनोवेट करना है कोई भी बंगला वगैरह उसको बिल्कुल चेंज करना है, कोई भी चीज़ हो सकती है जिसका कि आप पहले किसी और पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे थे, अब उस दूसरे पर्पज़ के लिए आप यूज़ यूज़ करना चाहते हैं तो उसको भी आप चेंज कर देते हैं मान लीजिए कम्प्लीटली, ठीक है। Example, he made over the property to his eldest son, उसने जो प्रॉपर्टी है उसको ट्रांसफ़र कर दी। तो यहाँ पर बस मेड ओवर याद करके किसी एग्जाम्पल से कनेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है Make आफ्टर। आफ्टर से याद रखना है पीछे, ठीक है, बाद में तो मीनिंग होता ही है इसका, कोई जा रहा है उसके बाद में भागना मतलब पीछे भागना, run after, to run after, ठीक है। चेज का मतलब होता है पीछा करना, ठीक है, पीछा करना। अब एक एग्जाम्पल इसका देखते हैं, the policeman made after, run after, पीछा किया उसने, है ना, the thief but he could not catch him, पीछा तो किया लेकिन उसे पकड़ नहीं पाया, ठीक है। अब आपने एक चीज़ देखी कि जब भी हम यहाँ पर कोई भी सेंटेंस को टेंस के अकॉर्डिंग चेंज करते हैं तो वर्ब जो है उसी में हम चेंज कर सकते हैं, है ना। ये कोई भी प्रेपोजिशन या फिर कोई एडवर्ब है वहाँ पे तो कोई फॉर्म्स होती नहीं है, टेंस के अकॉर्डिंग तो चेंज होती नहीं है। तो जब भी होगा, क्योंकि हम Make की फॉर्म्स कर रहे हैं, हमने यहाँ पे Make का मेड बना दिया, ठीक है, तो इसी में चेंज होता जाएगा। Make ऑफ या अवे दोनों का मीनिंग सेम रहेगा। और उसके बाद हमारी है Make आउट, दोनों को समझना है अच्छे से। देखो Make ऑफ, ऑफ प्रेपोजिशन जब भी हम लगाते हैं ना तो उसका मीनिंग क्या होता है, कोई चीज़ को सेपरेट कर देना। जैसे स्विच ऑफ करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी कट हो जाती है, किसी को सी ऑफ करने जा रहे हैं यानी कि वो वहाँ से सेपरेशन हो रहा है, ठीक है, आपको क्लियर हो रहा है। अब यहाँ से ही हम मीनिंग निकाल लेते हैं कि भाई जो कोई भी चीज़ जो है वो चोरी करना, अब उनके पास थी, उनसे आपने सेपरेट कर दी, यानी चोर ने सेपरेट कर दी उनसे, ऐसे थोड़ा सा रिलेट कीजिएगा। टू स्टील समथिंग, कुछ चुराना, ठीक है। टू एस्केप विद समथिंग, कुछ चुरा कर भाग भाग जाना, एस्केप हो जाना, बच जाना, बचकर निकल जाना। आ, या फिर हम कह सकते हैं टू लिव इन हरी, जल्दी जल्दी में भाग जाना। अब जल्दी में कौन भागेगा, जल्दी में तो चोर यानी कि कुछ चुरा के ही भागेगा। फिर भी सेपरेशन का भाव है अगर वो भाग रहा है वहाँ से। अवे भी वैसा सा ही कुछ लग रहा है कि अवे भाग गया, रन अवे, इस तरह से आप याद कर सकते हैं। तो ये इसका मतलब हो गया। और एक एग्जांपल याद करते हैं यहाँ, द थीफ वाज एबल, वो एबल हो गया था, the thief was able to make away valuables. Valuables क्या होती हैं, कोई भी कीमती सामान जो भी आपकी ज्वेलरी वगैरह होती है, तो उनको ले ले जाने में ही वॉज एबल टू, समर्थ हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखो Make आउट। अब ये आउट से याद कीजिएगा कि कुछ बोल रहा है कोई और उसको हमें आ, उसके अर्थ को हमें आउट करना है, बाहर निकालना है, समझना है, ठीक है। Make आउट, बाहर निकालना है उसके अर्थ को। टू अंडरस्टैंड या फिर हम कह सकते हैं टू कॉम्प्रीहेंड, किसी भी पैसेज को समझना, जैसे कॉम्प्रीहेंशन होते हैं वहाँ समझ ही तो होती है, आपको समझना है। तो इसका एग्जाम्पल हमने कहा आई कुडंट Make आउट, मतलब हमने क्योंकि could not का यूज़ किया है मॉडल वर्ब के साथ, तो Make हमारी जो बेस फॉर्म होती है, make out the meaning of some difficult words, कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स का जो मीनिंग है वो मैं समझ नहीं आ, समझ नहीं सकी, ठीक है। आई कुडंट Make आउट, नहीं समझ सकी, क्लियर। नेक्स्ट कुछ और आ, ये Phrasal verbs हैं, देखिए Make फॉर। Make फॉर का मतलब होता है कि किसी चीज़ का आ, कारण बनना, कि किसी चीज़ को होने के लिए, लाइक जैसे टू Make पॉसिबल, कुछ चीज़ को पॉसिबल बनाना, और to cause things to happen, किसी चीज़ के होने का कारण होना, ठीक है। नेक्स्ट है Make अप वंस माइंड। इसको तो आप इजीली याद कर लेंगे, माइंड से डिसीजन कैसे लिया जाता है माइंड का यूज़ करके, तो आप you will have to make up your mind, ठीक है। अभी आपको अपना डिसीजन uh, लेना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट है make the most of. Most से याद कर लीजिएगा टू गेट मैक्सिमम, जैसे कि किसी भी अपॉर्चुनिटी का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाना, पर इसका मतलब ये होता है पूरा पूरा लाभ उठाना, ठीक है। नेक्स्ट देखो make do with. Do with से याद करना है, करना आपको करना होगा, डू का मतलब करना होता है, उस सेंस में याद कीजिएगा। Make do with जो है उसी के साथ आपको मैनेज करना होगा, आपको थोड़े में भी मैनेज करना होगा, तो उस हिसाब से इसका मीनिंग निकलता है टू मैनेज। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करके देखते हैं। चलिए अब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करते हैं। यहाँ पर his bungalow went through a make. Make यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है, उसके बाद ये हमें ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ एक और Phrasal verb है जो है गो थ्रू, है ना। गो थ्रू की ही सेकंड फॉर्म है ये। और गो थ्रू का मीनिंग क्या होता है? गो थ्रू का मतलब एक तो ये होता है कि एक छोड़ एक किनारे से दूसरे किनारे तक जाना, जैसे कि ट्रेन जाती है इस टनल से होकर निकलती है, उस सेंस में है ये, किसी बंद चीज़ में से अंदर से होकर गुजरना, ठीक है। तो वो तो हो गया गो थ्रू। एक इसका मीनिंग होता है, आ, अगर हम स्टडी के मामले में देखें तो जो डिटेल स्टडी की जाती है बुक में से गो थ्रू होके करना, मतलब गो थ्रू करना बुक को, ठीक है, तो उस सेंस में उसे यूज़ किया जाता है। एक एग्जांपल मैंने ट्रेन का लिखा है यहाँ पे, the train went through the tunnel. यहाँ मैंने इसकी मीनिंग भी लिख दिए हैं, to study in detail, to finish completely, to travel from one end to another, एक एंड से दूसरी ओर जाना, ठीक है। चलिए अब ने अब हमने इनके कुछ जो हमने पढ़े थे साथ ही साथ हम उसे एक बार रिवाइज भी कर रहे हैं। मेकअप, मेकअप का मतलब एक तो हो गया to invent a false story, झूठी झूठ की स्टोरी बना के उसे कवर अप करना। मेकअप करना का मतलब क्या होता है, कुछ कवर करना है ना। दूसरा हो गया to end dispute, disagreement, to make a peace, तो यहाँ इससे रिलेटेड कोई वर्ड नहीं आएगा। फिर है make out, make out, out करना है यानी कि अंडरस्टैंड करना है, समझना है, तो यहाँ समझने से मतलब नहीं है। ओवर का मतलब, मेक ओवर का मतलब हो गया रेनोवेट करना। ओवर मतलब मैंने जैसे कि कहा था एक के ऊपर दूसरा ओवर करना है, यानी कि पहले जो बनाया हुआ था उसी को रेनोवेट करना है, चेंज करना है कम्प्लीटली। और एक हमने इसका मीनिंग पढ़ा कि ट्रांसफॉर्म करना है, यानी कि कोई प्रॉपर्टी वगैरह है उसका ट्रांसफॉर्मेशन, उसको चेंज करना, ट्रांसफ़र करना। अब यहाँ पे तो रेनोवेट करने से ही मतलब आएगा, हमारा आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट था मेक फॉर। मेक फॉर का मतलब होता है to cause things to happen, किसी चीज़ को करने का कारण बनाना, ठीक है। तो नेक्स्ट है एक और इसका मीनिंग होता है मेक फॉर का, टू मूव टुवर्ड्स समथिंग, किसी चीज़ की ओर बढ़ना, ठीक है। ये तो था ना ट्रेवल करना एक किनारे से दूसरे किनारे की तरफ, वो तो हो गया go through. To move towards something, किसी की ओर बढ़ना, उसके लिए भी मेक फॉर यूज़ होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, he had such a strong accent that it was very difficult to dash what he was saying. अब ठीक है, आपको जल्दी से समझ में तो आ गया इसका मीनिंग क्या है। क्यों? क्योंकि इससे हमें पता लग रहा है कि उसका जो एक्सेंट था, जो उसकी प्रोनाउंसिएशन लैंग्वेज की, वो इतनी स्ट्रॉन्ग, इतनी डिफ़िकल्ट थी कि समझ नहीं सकते थे। किस चीज़ के लिए डिफ़िकल्ट थी? टू अंडरस्टैंड, कि उसे समझ में नहीं आ रहा था कि क्या आ, वो वो बोल क्या रहा है। तो हमें पता है कि इसका मेक आउट का मतलब होता है टू अंडरस्टैंड।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आफ्टर हर लॉन्ग इलनेस, बड़ी लंबी बीमारी के बाद, she is trying her best to make. अब यहाँ पे मेक फिर से यहाँ ही दिया हुआ है, हर डेफिशिएंसी इन इन स्टडी, जो उसकी कमी रह गई थी बीमारी की वजह से, उसकी क्या करेगी अब वो, भरपाई करेगी। ठीक है, उसका अब उसको क्या करना पड़ेगा, कंपनसेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो वो कोशिश कर रही है पूरी। अब हमने मेक आउट का मीनिंग वहाँ लिखा हुआ है, टू अंडरस्टैंड हमें पता है। अब मेक अप फॉर का मतलब क्या होता है, मेक अप फॉर, मेकअप करना है किसके लिए, भरपाई के लिए। तो टू कंपनसेट, इसका मीनिंग मैं यहीं लिख देती हूँ, to compensate, right. Make over हमें पता है कि क्या होता है, रेनोवेट करना, ट्रांसफ़र करना प्रॉपर्टी वगैरह। और एक है मेक इन टू, इसका मतलब होता है टू चेंज। ठीक है, नेक्स्ट देखो, this is chair, this chair is, यहाँ से ऐसे देखिएगा, this chair is made dash wood. दोनों क्वेश्चन को ऑप्शन हमारे यही हैं, butter is made dash milk. दोनों ही चीज़ें यहाँ पे बनाने के लिए, बनाने के सेंस में यूज हुई है और यहाँ पे हमें एक प्रपोजिशन फिल करनी है जो कि इसके मेड के बाद आनी चाहिए। तो देखो चेयर जो है वो वुड से बनी है और बनने के बाद जो मटेरियल उसमें यूज़ हुआ है वो चेंज नहीं हुआ। ठीक है, material used but not change, change नहीं हुआ है, नॉट चेंज्ड, चेंज नहीं हुआ है तो इसके अंदर हम लिखेंगे ऑफ, मेड ऑफ। ये ध्यान रखना है, मेड ऑफ। एक एग्जांपल याद रख लीजिए कि this chair is made of wood, this this ring is made of gold. ऐसे याद रखेंगे तो आपको याद रहेगा कि ऑफ कहाँ आएगा। अब यहाँ पे है बटर, बटर जब हम बनाएंगे तो मटेरियल जो यूज़ होगा वो होगा मिल्क, लेकिन मिल्क क्या होगा अब उसमें दिखाई नहीं देगा, चेंज हो जाएगा, है ना, चेंज होकर वो बटर बन गया। अभी आपको समझ में आया, दिखाई नहीं देगा, वुड यहाँ दिखाई दे रही है, मिल्क यहाँ दिखाई नहीं देगा, वो बटर की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब यहाँ पे आ जाएगा आपका फ्रॉम। तो यहाँ हमने भरा फ्रॉम और यहाँ हमने भर दिया ऑफ। I hope आपको जो है ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। Thank you for watching.